हेलो स्टूडेंट्स, तो आज Educated Era में हम लोग जो है यहाँ पर एमसीक्यूज, यानी कि आपके एग्जाम में आपको याद होगा कि इस बार लिखने का तो कोई सिस्टम नहीं है, उससे तो आप फ्री हो गए हैं, लेकिन एमसीक्यूज उससे भी खतरनाक होते हैं। उसका रीज़न है क्योंकि आपको सारी बेसिक नॉलेज पूरा जिसे कहते हैं कि रिवाइज करना पड़ेगा। तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं Educated Era के माध्यम से वो सारे एमसीक्यूज क्वेश्चन जो बन सकते हैं जिन टॉपिक्स पर, और उन टॉपिक्स को सभी को हम रिवाइज कर लेंगे। एक क्लास में एक वीडियो में आपका सारा टॉपिक रिवाइज हो जाएगा एक चैप्टर का। तो यानी कि आपके कुछ चैप्टर्स आने हैं और आपने कुछ वीडियोस देख ली तो आपकी सारी पढ़ाई हो गई। तो फिर अपना भी भला करें इस वीडियो से और अपने दोस्तों का भी। करना क्या है आपको पता है कि अगर जितने भी दोस्त हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनका एक ही क्लास में रिवाइज करने के लिए आप उनको शेयर कर दें। इस वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे तो आपका भी भला होने वाला है और उन्हें स्टूडेंट्स का भी। तो अच्छे एमसीक्यूज किस पे बनेंगे, कौन से टॉपिक्स पे, कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उसको हम यहां पर करेंगे, राइट। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जरूर कर लें, क्योंकि आज से आपको सारे के सारे यहां पर चैप्टर्स मिलने वाले हैं रेगुलरली और आप आसानी से इसे रिवाइज कर पाएंगे, राइट। और जो भी आप कमेंट करके कुछ टॉपिक्स रहते हैं आप वो भी बता सकते हैं, हम आपको उसके ऊपर जरूर आपको कुछ बताना चाहेंगे। और लाइक जरूर करें वीडियोस को देखने के बाद, अच्छी लगती हैं तो, और आप अच्छे से मन लगाकर रिवाइज कीजिएगा। तो मैं आपके सामने चैप्टर ले रहा हूं, चैप्टर नंबर 1 है जो आपके पेपर में आ रहा है accountancy का, class 12th, fundamental of partnership, right. तो चैप्टर है हमारा fundamental of partnership और यहां पर आपके पास किस तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे वो जरूर देखिए। fundamental of partnership, तो देखिए यहां पर चैप्टर पूरा रिवाइज होने वाला है। partnership में सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है कि partnership के लिए कितने लोग चाहिए सर, कितने लोग होने चाहिए, कितने पर्सन्स होने चाहिए। तो आपको पता है minimum 2 persons are required, right. ठीक है, कम से कम 2 व्यक्ति तो होने ही चाहिए partnership में, इसके बिना partnership चलाई नहीं जा सकती। ये क्या करेंगे partnership में, 2 पर्सन्स क्या करेंगे, रनिंग अ बिजनेस। ठीक है, ये क्या काम करने वाले हैं सर, रनिंग अ बिजनेस। ये कोई सोशल वेलफेयर, समाज कल्याण का काम नहीं करने वाले, ये बिजनेस चलाएंगे मिलकर। और इनका ऑब्जेक्ट क्या होता है बिजनेस का sir, earning profit, right. Earning profit, लाभ कमाने के उद्देश्य से करेंगे। बिजनेस कैसा होना चाहिए, लीगल। ऐसा ना हो कि दो दोस्तों ने डिसाइड किया कि अरे चलते हैं कहीं पर दोनों मिलकर किसी की साइकिल छीन लेंगे और बेच देंगे, ऐसा तो दिमाग में नहीं आ रहा ना। उसे लोग partnership कह देते हैं, ये partnership नहीं है, ये लीगल बिजनेस है, है ना। तो लीगल वर्क होना चाहिए, लीगल। और लीगल में क्या करेंगे, बिजनेस करेंगे, और क्या होगा ऑब्जेक्ट इनका, अर्निंग एंड शेयरिंग प्रॉफिट। ठीक है, आपस में प्रॉफिट शेयर करेंगे। चलिए ठीक है सर, तो मिनिमम 2% से सारी बातें हो गई। अच्छा जी, एक और इंपॉर्टेंट बात आती है इसके अंदर, वो ध्यान रखिएगा, business run by any of them.
any of them acting for all, acting for all. भाई इसमें कहा गया है कि business run by all, business run by all और एनी ऑफ देम। लिखा है कि बिजनेस कोई भी चला सकता है, उसमें से कोई एक अकेला भी चला सकता है, बाकी सभी लोगों की सहमति होनी चाहिए उसमें, ठीक है। तो लिखा है business run by any of them acting for all और बिजनेस रन बाय ऑल। समझ आ गया? जनरली बिजनेस तो सभी मिलकर चलाएंगे, लेकिन कोई ऐसी सिचुएशन जिसमें किसी एक को, चार पार्टनर है लेकिन एक को चलाना पड़े तो एक अकेला भी चला सकता है, बाकी तीनों की सहमति होनी चाहिए। तो सर यहां से निकल के आती है कुछ partnership की डेफिनेशन। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए एक्ट, हर चीज का एक कानून में वर्णन है उसका, राइट, कानून में डिस्क्रिप्शन है। तो इसके लिए कौन सा एक्ट है sir? The Indian, the Indian partnership act, partnership act 1932, ठीक है। फास्ट रिवीजन आपको करना पड़ेगा, ये आपकी और मेरी दोनों की मजबूरी है, एग्जाम बिल्कुल नियर बाई है, तो फिर आप इनको जल्दी जल्दी फटाफट अपने माइंड में बिठाते जाइए, लिखते जाइए, नोट्स बनाते जाइए। तो द इंडियन partnership एक्ट 1932, इसके अंदर सारी partnership के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है कि partnership कैसे शुरू होती है, partnership की मीनिंग क्या है, partnership में क्या रूल्स रेगुलेशन है, हर चीज यहां पर आपको मिलेगी, ठीक है जी। चलिए आगे चलते हैं। partnership के लिए आपने पढ़ लिया कि मिनिमम टू पर्सन्स रिक्वायर्ड है। देखिए यहां पर मैं यहां पर नोट पॉइंट लिख रहा हूं, compulsory registration, compulsory registration not required. ध्यान रखिएगा, जब आप कंपनी पढ़ेंगे तो कंपनी में पढ़ेंगे कि कंपनी चलाने के लिए ना कंपलसरी रजिस्ट्रेशन चाहिए, यानी कि फर्स्ट डे से ही आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए कंपनी एक्ट में। लेकिन partnership अगर आप चलाना चाहते हैं कल को लाइफ में, तो partnership can be started without registration और रन विदाउट रजिस्ट्रेशन, सही है। तो उसको विदाउट रजिस्ट्रेशन भी आप चला सकते हैं, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। यहां पर ज्यादा जो है गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस यानी कि शुरू से नहीं है, चलिए अच्छी बात है। लेकिन एक बिग लिमिटेशन भी है partnership की, ये ध्यान रखिएगा। बिग लिमिटेशन क्या है सर हमारे पास? बिग लिमिटेशन है अनलिमिटेड लायबिलिटी। अनलिमिटेड लायबिलिटी किसकी? Unlimited liability of each partner. Partnership का सबसे बड़ा लिमिटेशन जो है कि partnership में हर एक पार्टनर का यहां पर अनलिमिटेड लायबिलिटी होता है। अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब आप समझते हैं कि अगर बिजनेस में कोई बड़ा लॉस हो गया तो बिजनेस से अगर वो पूरा नहीं हो पा रहा है तो बिजनेस के जितने भी पार्टनर्स हैं उनके पर्सनल असेट्स तक बेचे जा सकते हैं उसको पूरा करने के लिए। ये बहुत बड़ी लायबिलिटी, जबकि आप कंपनी में पढ़ेंगे तो लिमिटेड लायबिलिटी होती है, ठीक है। तो ये भी आंसर आप याद रखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जाएगा आपके यहां पर partnership deed. Partnership deed, सर इसको हम partnership एग्रीमेंट का भी नाम देते हैं, एग्रीमेंट। देखिए वैसे तो भाइयों भाइयों में लड़ाई हो जाते, करना मत कभी लड़ाई, भाई भाई में कभी लड़ाई नहीं करनी चाहिए सर, लड़ाई तो किसी से नहीं करनी चाहिए, है ना। तो partnership डीड लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑरल चीजों की वैल्यू नहीं है। तो आप जितने भी टर्म्स डिसाइड करेंगे partnership डीड में कि प्रॉफिट कैसे बांटना है, कितना किसको प्रॉफिट बटेगा, कौन कितना काम करेगा, कौन कितनी कैपिटल इन्वेस्ट करेगा, ये सारी बातें अगर लिखित में हो तो ज्यादा बेहतर है। तो partnership एग्रीमेंट सुनने में तो लगेगा कि ये सर हमेशा रिटर्न होता है, लेकिन ये कैसा हो सकता है, ये ऑरल भी हो सकता है और ये सर रिटर्न भी हो सकता है। बट आप खुद से बताइए इंपॉर्टेंट कौन सा रहेगा, अच्छा कौन सा रहेगा सर, रिटर्न वाला। सर क्यों? Because used as a proof और एविडेंस, है ना, एविडेंस और प्रूफ के रूप में आप इसे यूज कर सकते हैं, यूज्ड एज अ प्रूफ और एविडेंस इन फ्यूचर। सही बात है सर। तो कौन सा अच्छा रहेगा, partnership डीड। और partnership डीड के अंदर और क्या चीजें आ जाती हैं, तो यहां पर देखिए मैं आपको बता देता हूं, शायद आपसे पूछ लिया जाए तो वो भी आपको याद रखना है। इसमें इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन, रिटर्न इंफॉर्मेशन, राइट, सारी चीजें लिखी होंगी। Written information of each partner, हर एक पार्टनर की इंफॉर्मेशन इसके अंदर मिलेगी। सर पार्टनर की इंफॉर्मेशन, पार्टनर का नेम, पार्टनर का डीओबी, कैपिटल इन्वेस्टमेंट, क्वालिफिकेशन, स्किल्स, है ना, वो सारी बातें लिखी रहती हैं कि पार्टनर का एड्रेस क्या है, पर्सनल राइट जहां रहता है, पार्टनर का नेम, क्वालिफिकेशन, हर चीज यहां पर मेंशन की जा सकती है। एंड बिजनेस, बिजनेस की इंफॉर्मेशन यानी कि बिजनेस का नाम क्या है, आपको पता है ना, किसी भी बिजनेस के नाम के आगे मैसर्स लगाते हैं उसको रिस्पेक्ट देने के लिए। जैसे हम पर्सन्स के नेम के आगे मिस्टर, मिस, मिसेज, एनीथिंग कुछ भी लगाते हैं, वैसे ही हम बिजनेस के नेम के आगे मैसर्स लगाते हैं। तो उसका name, address and the nature of the business important है। सारी चीजें ये सब किसमें लिखी रहती हैं, partnership डीड में आपके मेंशन रहता है। इसके बाद इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है, इसके अलावा, इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज है sir terms of dividing profit, यानी कि net profit. Terms of dividing net profit, net profit को कैसे कैसे कौन से पार्टनर्स में बांटा जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा यहां पर, राइट। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, ये कुछ इंफॉर्मेशन आपके साथ मैंने शेयर की है। अब आगे चलते हैं और क्या क्या चीजें इसमें इंपॉर्टेंट है। अब है इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या, कैपिटल, यानी कि टाइप्स ऑफ कैपिटल। ठीक है, टाइप्स ऑफ कैपिटल सर इसके भी टाइप्स होते हैं, हाँ पढ़ा होगा आपने, रिवाइज कर लो फटाफट। टाइप्स ऑफ कैपिटल, partnership में दो तरह की कैपिटल होती है सर, एक होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, क्या नाम दिया गया, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, अच्छा जी सर। और दूसरा पढ़ा होगा आपने फिक्स्ड कैपिटल।
आइए हम आपको बताते हैं, नाम से ही क्लियर है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, जो बार बार फ्लक्चुएट होती रहती है, यानी कि चेंज होती रहती है, हर बार ही चेंज हो जाती है, हर साल के लास्ट में कैपिटल अमाउंट बदल जाता है। क्योंकि यहाँ पर क्या करते हैं हम लोग, और फिक्स्ड कैपिटल क्या है सर, नाम से ही क्लियर है, फिक्स्ड कैपिटल यानी कि फिक्स रहेगी हर साल, यानी कि आज एक लाख रुपए कैपिटल पार्टनर्स की तो अगले साल भी एक लाख ही रहनी चाहिए, अगले साल भी एक लाख रहनी चाहिए। क्यों सर, बिल्कुल चेंज नहीं होती है अगर वो एडिशनल कैपिटल लगाना चाहें या कैपिटल विड्रॉल कर ले। अब ये क्या होता है वो आगे समझाऊँगा, लेकिन कैपिटल जनरली क्या होता है, फिक्स रहता है। यहां क्या होता है सर, फ्लक्चुएट होती रहती है, क्योंकि सारी एडजस्टमेंट ना हम यहां से करते हैं, और यहां पर फिक्स क्यों रहती है, हम कैपिटल से कोई एडजस्टमेंट करते ही नहीं है। अब कैसे नहीं करते वो भी बता दूँगा आगे, वो भी पूरी नॉलेज दूँगा। फिलहाल ध्यान रखिएगा टाइप्स ऑफ कैपिटल कितनी है, फ्लक्चुएटिंग है और फिक्स्ड है। चलिए सर, यहां पर यह बात जानने के बाद आइए जानते हैं कि अकाउंट्स मेंटेन्ड, अकाउंट्स कौन से हम मेंटेन करते हैं। यहां पर अकाउंट्स मेंटेन जो हम करेंगे सर, अकाउंट्स तो वैसे ही मेंटेन होते हैं इनके, almost, almost same as, same as sole proprietorship business. जो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस में आपने इलेवेंथ क्लास में शायद शायद पढ़ा होगा आपने, राइट, पढ़ा था, हो सकता नहीं पढ़ा हो, कोई बात नहीं। Trading account, profit and loss और क्या बनता था सर, बैलेंस शीट। तो वही सेम एज वही बनते हैं आपके अकाउंट्स मेंटेन, वही जनरल एंट्री पूरे साल, वही अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, यानी कि वही अकाउंटिंग प्रोसेस फॉलो होता है पूरे साल। लेकिन यहां पर हम जान रहे हैं सिर्फ sir at the end of the year, at the end of the year, साल के लास्ट में। तो सर साल के लास्ट में ये भी वही बनाते हैं, trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट। लेकिन इसके बीच में कुछ और चीजें यहां पर ध्यान रखिएगा। ये लोग भी बनाते हैं सर ट्रेडिंग अकाउंट, ओके। दूसरा बनाते हैं ये लोग भी profit and loss account, okay. ये दोनों चीजें आपको इस चैप्टर में नहीं सीखनी है। क्यों नहीं सीखनी? क्योंकि ये ऑलरेडी इन्होंने प्रिपेयर कर लिया है। अब इसके आगे का जो प्रोसेस है यहां पर partnership में हमें वो सीखना है। तो सर ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं लेकिन हमको नहीं सीखना, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं हमको नहीं सीखना है यहां पर। तो हमें सीखना है क्या है सर, इसके बाद ये लोग बनाते हैं profit and loss appropriation, appropriation account. Sir इसका क्या होता है, फिलहाल छोटा सा बता देता हूं। देखिए यहां पर क्या है, एक्चुअली क्या होता था, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से इससे नेट प्रॉफिट आता था, आता था नेट प्रॉफिट। उस नेट प्रॉफिट, वो नेट प्रॉफिट किसका होता था, सोल प्रोप्राइटरशिप में एक अकेला ही तो मालिक था, सारा प्रॉफिट ही उसी का हो जाता था, सारा झंझट ही खत्म था वहां पर। लेकिन यहां पर क्या होता है सर, जितना भी नेट प्रॉफिट आया वो किसमें डिवाइड होगा, दो पार्टनर, चार पार्टनर, तीन पार्टनर, सब में डिवाइड होना है, तो उसके कुछ टर्म्स हैं, वो बड़े तरीके से डिवाइड होगा। एक अकेला ही प्रॉफिट किसी का नहीं है, तो क्या करना पड़ेगा, एक अलग से अकाउंट बनाना पड़ेगा और उस नेट प्रॉफिट को उस partnership डीड में जो हमने टर्म्स लिखे थे उसके अकॉर्डिंग उसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये अकाउंट आपको यहां पर सीखना है, समझ आ गया। तो इसे हम जानेंगे कि क्या होता है, थोड़ा बहुत मैंने आपको डिस्क्रिप्शन दे दिया। इसके बाद बनते हैं partners capital account. चलिए मैं इसको आगे कंटिन्यू करता हूं यहां पर। इसके बाद बनाया जाता है सर partners capital account, और क्या बनता है सर, या फिर इसकी जगह बनता है partners capital account plus partners current account. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। सर यहां पर आपने partners capital दो बार लिख दिया, देखिए यहां पर ये है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, ये काम आ गया आपके इंफॉर्मेशन, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, और ये है सर आपका फिक्स्ड कैपिटल। आप समझिए, आप समझ गए होंगे, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। देखिए मैंने कहा कि अगर पार्टनर्स की कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो क्या बनाना है आपको, partners capital account. अगर पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स्ड कैपिटल है तो क्या बनाना है आपको, partners capital और करंट दोनों बनाना है। यहीं पर आके ऑब्जेक्ट क्लियर होता है। देखिए फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, इसीलिए फ्लक्चुएटिंग है क्योंकि partners capital account बनाया, सारी एडजस्टमेंट ही इसी में कर दी। फिक्स्ड कैपिटल नाम है, सारी एडजस्टमेंट करने के लिए एक नया अकाउंट खोल दिया पार्टनर्स करंट अकाउंट, और इसमें कोई एडजस्टमेंट ही नहीं करते, इसलिए partners capital account आपका फिक्स्ड हो जाता है। तो सर फिक्स्ड के केस में दोनों बनेगा और फ्लक्चुएटिंग के केस में केवल partners capital account बनेगा। सर सोल प्रोप्राइटरशिप में यानी कि केवल ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनते थे? जी सर बिल्कुल, partnership में आपके profit and loss appropriation भी बनता है और ये भी बनते हैं। तो ये सारी चीजें आपको सीखनी होती है यहां पर। और लास्ट में बनता है बैलेंस शीट। तो सर ऐसा क्यों? अब ये बैलेंस शीट बनता है, लेकिन बैलेंस शीट आपको इस चैप्टर में नहीं सीखना है क्योंकि बैलेंस शीट आपको आती है, इसीलिए इस चैप्टर में क्या डाला गया है केवल आपको सीखने के लिए profit and loss appropriation और partners capital और करंट अकाउंट। तो सर ऐसा क्यों है कि ये सोल प्रोप्राइटरशिप में क्यों नहीं बनता था? सर एक ही मालिक होता था, जितनी भी कैपिटल है वो सीधा एक साथ बैलेंस शीट में दिखा देते थे। लेकिन यहां तो कई पार्टनर्स हैं, अगर हम लोग सीधा बैलेंस शीट में दिखाएंगे तो बैलेंस शीट बहुत बड़ी हो जाएगी, तो उसकी सारी कैलकुलेशन करने के लिए अलग से एक अकाउंट बना दिया, कैलकुलेट कर लिया, उसके बाद फिर लिख देंगे उसको हम कहां पर, बैलेंस शीट में। तो सर आपको इस चैप्टर में इनके अकाउंट्स ये सीखने, समझ आ गया। चलते हैं आगे, इन अकाउंट्स को बनाने के बाद इनके फॉर्मेट्स क्या है और इनके इंपॉर्टेंट टर्म्स क्या है, ठीक है।
तो जो टॉपिक्स हम लोगों ने यहाँ पर कवर किया है, अब आप सोच रहे होंगे कि एमसीक्यूज कैसे बनेंगे, यही तो मेन जो कॉन्सेप्ट्स है इन्हीं से एमसीक्यूज बनेंगे सारे। अब जैसे मान लीजिए आपसे मैंने पढ़ाया types of capital in the partnership, तो एक ऑप्शन दे दिया फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, एक ऑप्शन दे दिया फिक्स्ड कैपिटल, एक ऑप्शन दे दिया बोथ फिक्स्ड एंड फ्लक्चुएटिंग, एक दे दिया नन ऑफ दी। तो आपको अगर नॉलेज होगी सर फ्लक्चुएटिंग भी हो सकती है फिक्स्ड भी हो सकती है, तो आपने कौन सा ऑप्शन टिक किया, सर ये वाला ऑप्शन टिक कर दिया ना। आपसे एक ऑप्शन पूछ लिया कि partnership डीड में, in partnership deed written the terms, कौन से टर्म्स रिटर्न होते हैं सर, उसमें ऑप्शन दे दिया नंबर वन, नंबर वन दे दिया आपको details of partners, number two दिया detail of firm, number C दे दिया आपको कि terms of dividing profit, and चौथा दे दिया ऑल ऑफ these. तो आप समझ गए कि ऑल ऑफ these है क्योंकि पढ़ाया है, ये इंफॉर्मेशन में है, ठीक है। आपसे पूछ लेंगे कि minimum persons are required for partnership, कितने पर्सन्स की रिक्वायरमेंट होती है, चार आठ दस दो पांच, इस तरीके से ऑप्शन दे देंगे तो आपको पता है मिनिमम कितना चाहिए, दो चाहिए। समझ आ गया। तो इस तरीके के क्वेश्चंस पुटअप होंगे, तो ये बेसिक ज्यादा ज्यादा स्ट्रॉन्ग करो, बार बार देखो इनको, नोट्स बना लो, आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है, सब हो जाएगा। देखिए आगे इस टॉपिक में क्या क्या कर सकते हैं हम लोग, profit and loss appropriation का फॉर्मेट आप देखिए फटाफट, appropriation account का फॉर्मेट। तो देखिए इसके अंदर जब आप फॉर्मेट बनाते हैं तो यहां पर सबसे पहले मेंशन करते हैं फॉर the year ended, क्योंकि आप ये कब बनाते हैं, at the end of the year, ध्यान रखें इस बात को, यानी कि एक फिक्स डेट को बनाया जाता है, वो भी कब, at the end of the year. Important term क्या है वो देखिए, डेबिट साइड क्रेडिट साइड, आपको याद होगा यहां पर नेट प्रॉफिट लिखा जाता है अगर आपने पढ़ा है। इस नेट प्रॉफिट को क्या करना है, सभी पार्टनर्स में डिवाइड कर देना, राइट। तो सभी पार्टनर्स में कौन से पार्टनर यहां पर क्या क्या देखिए, सबसे पहले interest on capital. तो आपके नेट प्रॉफिट में जो टर्म्स ऑफ डिवाइडिंग प्रॉफिट है उसमें कई सारी चीजें हो सकती हैं। डायरेक्ट प्रॉफिट बांटना भी हो सकता है और उस प्रॉफिट में से किसको कैसे प्रॉफिट का हिस्सा मिलना है वो भी हो सकता है। तो सबसे पहले हो सकता है एक टर्म हो interest on capital. तो interest on capital की यहां पर आप एंट्री करते हैं सीधी, आपको पता होगा इस तरीके से। मान लेते हैं, जूम कर लेते हैं, दो पार्टनर्स हैं, किसी पार्टनर को salary मिलनी है, टू पार्टनर salary, तो उसकी एंट्री भी आपकी यहाँ पर हो जाएगी। मान लीजिए ए को मिल रहा है, इसके बाद मान लीजिए commission मिल रहा है तो टू partners commission. इस तरीके से आपकी सारी एंट्री होती है, किस लिए, प्रॉफिट को डिवाइड करने के लिए, in the according to the terms of partnership deed. इसके अलावा आपने कोई रिजर्व मेंटेन किया है, जनरल रिजर्व वगैरह, किसमें से, इस प्रॉफिट में से, ये भी यहां पर आ जाएगा, राइट। इसके अलावा अगर किसी पार्टनर से ड्राइंग पे इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है, sir by interest on drawing, इस तरीके से आप सारी एंट्री करते हैं, राइट। तो इससे ज्यादा जनरली कोई आपके इस अकाउंट में एंट्री नहीं होती। अब यहां से एमसीक्यूज का क्या है आप खुद से देख लीजिए। profit and loss account के किस साइड एंट्री है interest on drawing की? सर क्रेडिट साइड। अच्छा जी, बाकी चीजें कहां पर आ रही हैं देख लीजिए, डेबिट साइड। तो इस तरीके जो सारी बातें हैं वो आपको ध्यान रखनी है। यही एमसीक्यूज का टॉपिक है और उससे ज्यादा कैलकुलेशन पार्ट पे मैं अभी आने वाला हूं। वो कैलकुलेशन पार्ट आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जितने ज्यादा है इस थ्योरेटिकल पार्ट से आगे बढ़कर कैलकुलेशन पार्ट पे चलेंगे तब आपके लिए इंपॉर्टेंट टर्म समझ में आपको आएंगे और उससे क्वेश्चंस भी बनेंगे आपके। देखिए इस तरीके से आप इसमें टोटल करते हैं। जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, जो नहीं पढ़ पाए किसी वजह से पूरे साल, उनके लिए तो बहुत ही लकी हैं वो कि सारा का सारा आपको एक ही क्लास में फटाफट रिवीजन करने को मिल रहा है। टू प्रॉफिट ट्रांसफर टू, तो टू प्रॉफिट ट्रांसफर किसमें ट्रांसफर होगा सर? ए और बी में। इसका मतलब आपको समझा देता हूं, जो बच्चे न्यू होंगे बिल्कुल उनको जरूरी है समझना। जितना भी नेट प्रॉफिट था देखिए क्या किया गया, उस नेट प्रॉफिट में से जिस भी टर्म्स में आपको बांटना था उस टर्म्स में प्रॉफिट को बांट दिया गया ए और बी में। और ये interest on drawing चार्ज किया गया है, अगर उस टर्म्स में लिखा होगा तो चार्ज होगा, वरना चार्ज नहीं होगा। वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, वो भी एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा कि टर्म्स में क्या क्या चीजें नहीं होंगी तो क्या रूल्स रहेंगे। चलिए, तो ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहां पर ये बात ना सबको पता है कि कहां कौन सी चीज आनी, बिल्कुल रट्टाफिकेशन है, बिल्कुल रट्टाफिकेशन में कोई चेंजेस नहीं है, बस कैलकुलेशन में चेंजेस आएंगे, वो मैं आगे समझाऊंगा। नेट प्रॉफिट कैसा होना चाहिए ये इंपॉर्टेंट है। एक ऐसा नेट प्रॉफिट जिसमें से सारे बिजनेस के एक्सपेंसेस घटाए जा चुके हैं, यानी कि किसी को कुछ भी नहीं देना। अब करना क्या है, इस नेट प्रॉफिट को सीधा किसमें डिवाइड करना है, पार्टनर्स में डिवाइड करना है, इसमें से किसी को कुछ नहीं देना। After manager commission and after interest on partners loan. ध्यान रखिएगा ये नेट प्रॉफिट कैसा होना चाहिए sir, after, after interest on partners loan. अगर पार्टनर ने कोई लोन दिया उसके ऊपर इंटरेस्ट है तो वो इसमें से घटाया हुआ होना चाहिए। देखना उसकी एंट्री इधर नहीं हुई है, कहां एंट्री हुई होगी, profit and loss account में, क्योंकि वो एक्सपेंसेस अदर माना जाता है। After interest on partners loan and manager commission, manager commission ये सब घटाया हुआ है इसमें से, तभी ये नेट प्रॉफिट लिया है। इसमें से अब किसी को कुछ नहीं देना, किसको देना है, ये जो पार्टनर्स है उनको मिलना है, ये सारी चीजें मिलनी है। तो सर आफ्टर ये सारी चीजें होती हैं, और बिफोर क्या होता है, before interest on capital, before partner salary, before partner commission, ये सारी चीजें बिफोर होती है। समझ आ गया, बिफोर interest on drawing, ये ध्यान रखिएगा इस बेसिक को। अब इसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूं इनके कैलकुलेशन पार्ट पे, जिसमें कैलकुलेशन हम लोग सीखने वाले हैं किसका, interest on capital का, इसके अलावा interest on drawing का, और हमारे पास सीखेंगे पार्टनर्स commission का, और उससे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आपके बनेंगे। ठीक है, तो इस पे एमसीक्यूज किस तरीके के बनेंगे मैंने आपको बताया है, वो भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Calculation of interest on interest on capital. देखिए interest on capital हमेशा ध्यान रखिएगा, interest on capital जो पार्टनर्स को मिलता है वो हमेशा किस पे मिलता है सर? ओपनिंग कैपिटल पे मिलेगा, ठीक है जी, अलाउड ऑन ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, प्लस एडिशनल कैपिटल, यानी कि साल के शुरू में जितनी कैपिटल थी प्लस साल के बीच में अगर कोई ईयर के बीच में कोई कैपिटल और इंट्रोड्यूस की है तो उस पे भी मिलेगा। तो दो चीजों पे इंटरेस्ट हमेशा मिलता है। तो यानी कि ध्यान रखिएगा, इंटरेस्ट निकालने के लिए कैपिटल पे ओपनिंग कैपिटल होनी चाहिए आपके पास, और एडिशनल कैपिटल पे भी देंगे आपको। रेट आपको बताया हुआ होगा, फिक्स्ड रेट बताया हुआ होगा इसके अंदर, फिक्स्ड रेट के 10%, 10% यानी कि 12%, 15%, जो भी उन्होंने डिसाइड किया होगा वो लिखा हुआ होगा, उतना इनको मिलेगा। समझ आ गया? देखिए इसके अंदर ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास क्लोजिंग कैपिटल गिवन है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या प्रॉब्लम आती है सर? क्लोजिंग कैपिटल दे देंगे आपको, कहेंगे जी पार्टनर्स की क्लोजिंग कैपिटल यानी कि साल के लास्ट वाली, तो sir interest on capital calculate किस पे करोगे? पहले तो ओपनिंग कैपिटल निकालना पड़ेगा। कैसे ओपनिंग कैपिटल निकाला जाता है वो समझ लीजिए। क्लोजिंग कैपिटल में आप ड्राइंग्स को प्लस कर देते हैं। क्या क्या प्लस करना है सर? पार्टनर्स ने ड्राइंग्स ड्यूरिंग द ईयर, यानी पूरे साल में जितना भी ड्राइंग किया है वो उनका प्लस कर दीजिए, ठीक है सर। इसके अलावा माइनस कर दीजिए आप एडिशनल कैपिटल। एडिशनल कैपिटल को कई बार फ्रेश कैपिटल भी कहते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये सारी चीजें यहां से आप घटा दीजिए। उसके बाद सर यहां पर क्या करना है आपको, जितना नेट प्रॉफिट है वो भी घटा दीजिए। तो ये नेट प्रॉफिट कैसे घटाएंगे सर? दिया होगा चालीस हजार नेट प्रॉफिट, उनके रेशियो दी होगी, उसमें बांट के इनको घटा दीजिए। ये जो बचेगा वापस आपका ऐसा करने से, ये बचेगा आपका ओपनिंग कैपिटल, और इस पे आप इंटरेस्ट निकाल दीजिएगा। कितना सर? पूरे साल का, यानी कि रेट ऐसे दिया होगा आपको जैसे टेन परसेंट पर एनम, ठीक है, ऐसा ट्वेल्व परसेंट पर एनम। तो पर एनम का मतलब क्या होता है? पर ईयर, यानी कि एक साल का इंटरेस्ट इतना है। तो ध्यान रखिएगा, जैसे अमाउंट है यहां पर दो लाख रुपए, तो दो लाख इंटू में टेन बाई हंड्रेड, ये क्या निकल जाएगा इसका इंटरेस्ट। इसका मान लीजिए पांच लाख रुपए यहां पर है, तो पांच लाख इंटू में टेन बाई हंड्रेड, इसका इंटरेस्ट निकल गया। बस इतनी सी बात आप ध्यान रखेंगे और इनका ओपनिंग कैपिटल पे इंटरेस्ट कैलकुलेट हो जाएगा। तो अब चलते हैं interest on drawing की ओर। सर interest on drawing यानी कि interest on drawing का देखिए वही यहाँ भी वही चीज़ है, यानी कि interest on drawing का क्या होता है, जितना भी पूरे ईयर में ड्राइंग करेगा पार्टनर उस पर इंटरेस्ट चार्ज करना होगा। तो सर interest on drawing का भी एक फिक्स रेट आपको क्वेश्चन में बताया होगा। क्वेश्चन में बताने का मतलब उनके partnership डीड में मेंशन होता है, वही जैसे five percent per annum, nine percent per annum, anything ETC कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो interest on drawing किस पे चार्ज होता है? चार्ज, चार्ज राइट, ये चार्ज किया जाता है। चार्ज ऑन किस पे sir? Charge on total drawing, total drawing during the year. एक साल में जितना भी ड्राइंग किया गया टोटल अमाउंट उस पे चार्ज किया जाएगा, राइट, ठीक है। तो इसके बहुत सारे केसेस होते हैं। देखिए interest on drawing को कैलकुलेट करने के लिए दो मेथड है, ध्यान रखिएगा। एक है सर सिंपल मेथड, जिन बच्चों ने पढ़ा हुआ उन्हें तो याद आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा, सारी चीजें फटाफट रिवाइज हो रही हैं। प्रोडक्ट मेथड, राइट, तो प्रोडक्ट मेथड है और एक सिंपल मेथड है। सिंपल मेथड का यूज कहां पर करेंगे आप ध्यान रखिएगा, जहां पर फिक्स डेट होगा। क्या होगा सर? अब ये फिक्स डेट क्या है सर? ड्राइंग का फिक्स डेट, यानी कि हर एक महीने के शुरू में ड्राइंग कर रहा है तो हर एक महीने के शुरू में ड्राइंग करेगा, हमेशा फिक्स है। ये नहीं कि एक महीना छोड़ के फिर दो महीना छोड़ के फिर तीन महीना छोड़ के, ऐसा कुछ नहीं है। फिक्स डेट होनी चाहिए उसकी ड्राइंग की। यानी कि सर अगर हर महीने के शुरू में तो हर महीने के शुरू में, ऐसा नहीं कि कभी पंद्रह तारीख कभी अठारह तारीख, ऐसा नहीं है। अच्छा जी, दूसरी बात फिक्स्ड अमाउंट, ध्यान रखिएगा क्या होना चाहिए, फिक्स्ड अमाउंट ऑफ ड्राइंग। तो फिक्स्ड अमाउंट कैसा होता है सर? यानी कि हर बार अगर पांच हजार निकाला जा रहा है तो पांच हजार, पांच हजार, पांच हजार ही पूरे साल निकालेगा। चलिए सर, तीसरा है फिक्स्ड इंटरवल। अब इंटरवल क्या होता है सर? ये इंटरवल का मतलब है अगर हर दो महीने के गैप पे ड्राइंग कर रहा है पार्टनर तो हर दो महीने के, हर तीन महीने के गैप पे कर रहा है तो हर तीन महीने, ये ध्यान रखिएगा फिक्स्ड इंटरवल में आता है। अगर ये तीनों बातें ओके हैं तो सिंपल मेथड यूज हो जाएगा, अदरवाइज आपका ये यूज होगा कौन सा, प्रोडक्ट मेथड। यानी कि इनमें से कोई भी एक चीज मिसिंग है, यानी कि फिक्स डेट नहीं है, फिक्स अमाउंट नहीं है, फिक्स इंटरवल नहीं है, तो हम कौन सा यूज करेंगे, प्रोडक्ट मेथड। तो आइए सिंपल मेथड में हम किस तरीके से कौन-कौन से केसेस होते हैं उन्हें हम सीख लेते हैं फटाफट और आपको समझ आ जाएगा सारा। केस वन, देखिए यहां पर केस वन में बता रहा हूं आपको, when a partner withdrew amount at the beginning of each month for full year। इसमें याद रखिएगा मैंने कहा है कि एक पार्टनर ऐसा है जो हर महीने के शुरू में ड्राइंग करता है और पूरे साल करेगा, यानी कि बारह महीने। तो देखिए इस केस में जो आप interest on drawing चार्ज करेंगे वो इस तरीके से आप चार्ज करेंगे, interest on drawing is equals to total drawing. अब ये टोटल ड्राइंग कैसे निकाला जाता है, देखिए per month drawing, per month drawing बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार ऑप्शन होंगे आपके पास, एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिया होगा और आपको निकालना पड़ेगा। पर मंथ ड्राइंग इनटू में रेट अपॉन में हंड्रेड जितना भी बोला होगा, दस परसेंट बीस परसेंट जितना भी होगा, इनटू में आपको करना है यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व, यानी कि साढ़े बारह महीने का इंटरेस्ट आपको निकाल, सॉरी साढ़े छह महीने का इंटरेस्ट निकाल देना है, सिक्स पॉइंट फाइव मंथ्स का। सर ऐसा क्यों किया, ये तो आपने बेसिक्स में अगर अच्छे से पढ़ाई की है तो आपको पता होगा, वरना फिर भी मैं आगे एक फॉर्मूला बताऊंगा ये कैसे डिसाइड होता है। जब पहले के समय में ये मेथड्स नहीं बने थे तो आपको पता है कितना बार, बारह बार ड्रॉइंग निकालना, बारह बार इंटरेस्ट निकालना पड़ता था, हर महीने के ड्रॉइंग पे इंटरेस्ट, हर महीने के ड्रॉइंग पे इंटरेस्ट निकालना पड़ता था। अब शॉर्टली ये है, ठीक है। इसके अलावा चलते हैं केस टू पे। केस टू आपसे कहेगा, देखिए when a partner withdrew amount at the middle of, कौन सा सर, मिडल।
अब ये मिडल क्या है sir? Middle of each month for full year, यानी कि हर एक महीने के मिडल में आपका ये ड्राइंग करेगा पार्टनर, और कब तक करेगा सर? पूरे साल। तो पूरे साल इसमें जब भी आपका पार्टनर ड्राइंग करता है तो जो फॉर्मूला आपके सामने होगा वो interest on drawing is equals to क्या करना है, per month drawing, per month drawing into में 12। अच्छा देखिए यहां पर 12 मल्टीप्लाई करना भूल गया मैं। पर मंथ ड्राइंग मैंने कहा था टोटल ड्राइंग पे चार्ज होता है। टोटल ड्राइंग कैसे निकालेंगे? हर महीने अगर वो दस हजार रुपए निकाल रहा है तो 12 महीने में कितना ड्राइंग होगा वो कैसे निकालोगे? पर मंथ ड्राइंग इंटू में 12, राइट। तो देखिए यहां भी वही करना पड़ेगा सर। अगर हर महीने के मिडल में निकाल रहा है यानी कि 15 तारीख को, तब भी साल में कितने बार निकालेगा वो? 12 बार। और उस पर क्या करना पड़ेगा आपको, जो रेट गिवन होगा रेट इंटू में सिक्स बाई ट्वेल्व करना है। इस केस में कितना करना है सर? सिक्स बाई ट्वेल्व, यानी कि 6 महीने का। सीधा ऑप्शन क्वेश्चन पेपर में यही बनेगा। क्या बनेगा कि अब पार्टनर रामू, कौन? रामू। अच्छा कोई अच्छा सा नाम बता दें, एक नाम तो ऐसा लिख दिया था पेपर में, बच्चे डर जाते हैं, खासकर जो है ना लड़कियां डर जाते हैं, तो लिखा था अ चुड़ैल विड्रॉ, तो चुड़ैल लिखने डर मत जाना है ना। अ चुड़ैल withdraw rupees two thousand per month at the middle of each month, and option दिया था कि interest charge for month, for which month, कितने महीने के लिए इंटरेस्ट चार्ज होगा। तो कितने महीने के लिए चार्ज होगा सर? 6 महीने के लिए, 4 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, 8 महीने के लिए, इस तरीके से ऑप्शन दे देंगे। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा सर? 6 महीने के लिए, यानी कि मिडल वाले में 6 महीने का चार्ज होता है। केस 3 है हमारे पास, जब यही चीज होगा या पार्टनर कैसा मिला। अब ये जो पार्टनर है ना ये कुछ दूसरे टाइप का क्या है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये पार्टनर है, वह ना पार्टनर, पार्टनर का नाम रख देते हैं अक्सर, ये, ये भी नाम डरावना है, भूतनी उतनी दे देते हैं उसमें, यानी कि अब भूतनी पार्टनर ऑफ द फर्म, कुछ भी फर्म, और उसमें बोल देंगे withdraw at the end of, कौन सा, end of each month for the full year, हर महीने के एंड में। तब आप कितने महीने का इंटरेस्ट चार्ज करने वाले हैं, सीधा मैं बता रहा हूं फॉर्मूला यही रहेगा, कौन सा sir, per month drawing 12 into rate upon में 100, और यहां पर होगा 5.5 मंथ्स का, कितने महीने का, साढ़े पांच महीने का। सेम फॉर्मूला है कैलकुलेट करने के लिए, और मंथ आपको याद रखने इस केस में साढ़े छह महीने का बिगनिंग वाले में, मिडल वाले में 6 महीने का, और सर एंड वाले में साढ़े पांच महीने का, राइट। अब चलते हैं केस 4 पे। केस 4 क्या कहता है, वही सेम है, when a partner withdraw amount at the beginning, sir अभी भी बिगिनिंग ही है, ये तो केस वही है sir, beginning of each month, beginning of each month up to half year, लेकिन विड्रॉ कब तक कर रहा है सर, इसको आधे साल तक ही जरूरत पड़ रहा है, यानी कि 6 महीने तक ही विड्रॉ कर रहा है। तो जब भी वो हर महीने के बिगिनिंग में, ईच मंथ के हर महीने के बिगिनिंग और हाफ ईयर तक ही करे, तो आप ध्यान रखिएगा इस पे जो आपका फॉर्मूला बनेगा सर interest on drawing, ये फॉर्मूला क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसा ही करना है, पर मंथ ड्राइंग ठीक है sir, per month drawing into में 6। ऐसा करने से क्या मिलेगा आपको? टोटल ड्राइंग 6 ही महीने तक तो निकाल रहा है ना, तो 6 से मल्टीप्लाई कर दिया, इंटू में जितना रेट बोला होगा आपके क्वेश्चन में, रेट अपॉन में 100 इंटू में कितना करना है ध्यान रखिएगा 3.5 बाई 12, यानी कि 3.5 महीने का इंटरेस्ट चार्ज होता है इस केस में। अच्छा सर, केस नंबर 5 क्या होगा? केस नंबर 5 यही है, when a partner withdraw amount at the middle. Sir वही केस आ गया ये भी, लेकिन मिडल, मिडल कब तक? Middle of each month up to half year, यानी कि 6 महीने तक ही कर रहे हैं। अब 6 महीने तक करने वाले में आपको क्या करना है, यहां पर 3 मंथ्स का इंटरेस्ट लगाना है। कितने महीने का जी? 3 महीने का। यहां कितने का लगाया था? 3.5, बस इसकी जगह कितना रख देना है? 3 मंथ्स। तो यही तो ऑप्शन में मन-, मिलेगा आपको क्वेश्चन, यही तो चॉइस में मिलेगा आपको कि 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने, 9 महीने कितना, तो सर मिडल वाला वो भी 6 महीने तक 3 ही महीने का इंटरेस्ट लगता है। चलिए आगे, यहां पर केस नंबर 6 कहता है when a partner withdrew amount at the end, at the end of each month, right. तो ठीक है सर, यहां पर एंड वाले में क्या करना है आपको 2.5 मंथ्स का इंटरेस्ट लगाना है, 2.5 महीने का इंटरेस्ट लगाना है। तो ये निकलता कैसे, डिसाइड कैसे हुआ, ये भी आपको एक फॉर्मूला रख के दूंगा, उस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हैं। तो केस नंबर 6 कंप्लीट हो गया, 7 8 9 की ओर चलते हैं। चलते हैं केस 7 की ओर। तो केस 7 और 8 और 9 ये जो रिलेटेड है, ये रिलेटेड है क्वार्टर से। तो क्वार्टर का सर यहां पर जिक्र करते ही आप क्वार्टर से खुश हो गए होंगे, हैं? क्वार्टर का मतलब होता है 1/4, राइट। तो क्वार्टर का मतलब है 1/4, किसी चीज की एक चौथाई, 1/4 हिस्सा, राइट। तो एक साल को अगर हम 4 भागों में बांट दें तो तीन-तीन महीने का जो है आपके पास क्वार्टर बनेगा, राइट। 3 महीने का एक क्वार्टर होगा। तो ये क्या कहता है, एक पार्टनर ऐसा भी है, when a partner, when a partner withdrew, when a partner withdrew amount at the beginning of each quarter, beginning of each quarter for full year, पूरे साल वो, अ, ड्राइंग करेगा, लेकिन कब करेगा सर? हर एक क्वार्टर के बिगिनिंग में। तो जब एक साल को आप क्वार्टर में डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा सर? तीन तीन महीने के 4 क्वार्टर, यानी कि पूरे साल में वो करेगा 4 बार ड्राइंग। तो ध्यान रखिएगा यहां पर जो आपका interest on drawing कैलकुलेट होगा उसका फॉर्मूला क्या रहेगा sir? Per quarter, per quarter drawing into में 4। ऐसा करने से आपका टोटल ड्राइंग मिल गया, पूरे साल में कितना ड्राइंग किया, इंटू में जितना रेट बोला होगा रेट अपॉन में 100, और आपको मंथ्स कितना लगाना है, 7.5 महीने का इंटरेस्ट, ठीक है, 7.5 महीने का इंटरेस्ट इस केस में लगता है। इसके बाद हम चलते हैं सर केस नंबर <coughs> 8 पर। When a partner withdrew amount at the middle, Middle of each quarter, हर एक क्वार्टर के मिडल में। तो हर एक क्वार्टर के मिडल में जब भी करेगा तो सर ये फॉर्मूला तो वही रहेगा, पर क्वार्टर ड्रॉइंग इनटू में फोर, लेकिन मंथ्स का ध्यान रखना है कितने महीने का, छह महीने का इंटरेस्ट चार्ज होता है। कितने का सर? छह महीने का। किसमें? हर क्वार्टर के मिडल में। इसके बाद है केस नंबर नाइन आपके पास, जब भी आप एक पार्टनर ऐसा है जो विड्रॉ कर रहा है at the end of each quarter, her quarter के एंड में, तो हर क्वार्टर के एंड में करेगा सर, जब भी चार बार करेगा यानी कि पर क्वार्टर ड्राइंग इंटू फोर टोटल ड्राइंग हो गया, रेट अपॉन में, और मंथ्स कितना ध्यान रखना है सर, यहाँ पर मंथ हो जाएगा साढ़े चार महीने का इंटरेस्ट, फोर पॉइंट फाइव मंथ्स का इंटरेस्ट आपको चार्ज कर देना है। तो ये केसेस थे आपके सिंपल केसेस जहां पर इस तरीके के क्वेश्चंस आपके पेपर में आएंगे न्यूमेरिकली, और डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। मैंने कहा कि एमसीक्यू बेस कैसा बनेगा, सीधा सीधा आपको केस ये दिखाया जाएगा और आपसे मंथ्स पूछा जाएगा कि कितने महीने का इंटरेस्ट चार्ज होता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। ये सब कैसे कैलकुलेट होता है यहीं पर मैं आपको बता देता हूँ। एक टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला है सर? टाइम पीरियड का फॉर्मूला है। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूले के ऊपर ये कैलकुलेशंस हुई है कि साढ़े सात महीना, छह महीना, साढ़े चार, उससे पहले भी मैंने कुछ चीजें बताई, वो सब टाइम पीरियड के। टाइम पीरियड का फॉर्मूला कहता है time left, time left after first drawing, time left after first drawing plus time left after last drawing divided by two. Time left after first drawing plus time left after last drawing divided by two. तो इससे आपके जो सारे मंथ्स कैलकुलेट हुए वो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बाई चांस पूछा भी जा सकता है। अब इसके बाद चलते हैं हम आपको लेकर प्रोडक्ट मेथड पे। प्रोडक्ट मेथड कैसे कैलकुलेट होता है उसका फॉर्मेट दिखा देता हूं ताकि आपके पेपर में आए तो इंपॉर्टेंट समझ के कर दीजिएगा। तो interest on drawing में दूसरा क्या है, प्रोडक्ट मेथड। प्रोडक्ट मेथड कब यूज होता है मैंने आपको बताया था, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, ये फॉर्मेट आप याद रखिएगा, डेट, जो जो डेट दे रखे हैं उस डेट को लिख दीजिएगा, इस इस डेट को ड्राइंग किया है, क्योंकि डेट्स आपको पता है यहाँ बदल रही है इसीलिए तो ये यूज हो रहा है। अच्छा, डेट के बाद अमाउंट भी बताया होगा, कितना अमाउंट विड्रॉ किया वो भी लिख दीजिएगा आप, ठीक है जी। चलिए ठीक है सर, ये भी लिख दिया। इसके बाद आपको निकालना है मंथ यूज्ड। क्या निकालना है सर? मंथ यूज्ड, यानी कि कितने महीने यूज किया उस पैसे को। देखिए जरा मानकर चलिए कि मैं यहां पर लिख देता हूं फर्स्ट जनवरी 2018, ठीक है, फर्स्ट जनवरी 2018 को विड्रॉ किया, राइट। इसके बाद विड्रॉ किया है, चलिए जनवरी नहीं पूरे साल का मैं डाटा लेता हूं ताकि आपको समझ आ जाए। फर्स्ट अप्रैल 2018, इसके बाद ले लीजिए फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई 2018, और इसके बाद ले लिया हम, मैंने तीसरी डेट ले ली है यहाँ पर फर्स्ट जनवरी 2019, ठीक है। ये 18-19 का ईयर रहा होगा। अमाउंट है यहाँ पर मान लीजिए पाँच हज़ार, सात हज़ार, नौ हजार। समझ आ गया। अब मंथ यूज कैसे निकालेंगे? देखिए एक अप्रैल को जो पैसा हमने निकाला है, अट्ठारह उन्नीस है ईयर, सही है, तो एक अप्रैल को जो पैसा निकाला वो पूरे साल यूज कर सकता है ना उस पैसे को, तो बारह महीने का इंटरेस्ट बनता है इसके ऊपर। एक जुलाई को जो पैसा निकाला गया, आप खुद से गिन के देखिए, नौ महीने का इंटरेस्ट बनेगा सर। जुलाई, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, नौ महीने का। अच्छा सर, जो एक जनवरी को पैसा निकाला तीन का, तो आपको ये करना है, डेट अमाउंट ये आपके पेपर में दिया होगा, टिक कर दिया मैंने, ये आपको खुद से निकालना है मंथ यूज। इसके बाद एक कॉलम बनेगा प्रोडक्ट का, तो प्रोडक्ट कैसे बनेगा, ये ए कॉलम है मान लीजिए, ये बी कॉलम है मान लीजिए, ए इंटू बी करेंगे तो आपका प्रोडक्ट निकलेगा। देखिए कितना हो गया, बारह पंजे साठ, सिक्सटी थाउजेंड हो गया। ये हो गया सर नौ सत्ते तिरसठ यानी सिक्सटी थ्री थाउजेंड हो गया। ये हो गया नौ तिया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो गया। समझ आ गया। जब आ, आप इसको यानी कि ये दो कॉलम आपको खुद से बनाने हैं, ये दो कॉलम आपको दिए होंगे, मतलब ये किसी भी तरीके से दिया होगा। इसका टोटल कर लीजिए, हो गया साठ और साठ एक सौ बीस, एक सौ तेईस, ठीक है, एक सौ तेईस और सात कितने हो गए सर, साठ यानी कि पचास, एक लाख पचास हजार रुपये टोटल, ठीक है, साठ बीस चालीस पचास, ठीक है, तो ये हो गया एक पचास। इसको कहते हैं हम टोटल प्रोडक्ट। बस इतना सा काम है, टोटल प्रोडक्ट। अब आपको फॉर्मूला यहां पर लगाना होता है interest on drawing, interest on drawing. अब हो सकता है पेपर में, क्योंकि भाई एमसीक्यूज का चल रहा है मामला, टोटल प्रोडक्ट आपको दे दिया होगा क्वेश्चन में, टोटल प्रोडक्ट दे देंगे तो बस ये फॉर्मूला पुट करना है sir, interest on drawing is equals to total product into में रेट जितना बोला होगा, रेट अपॉन में हंड्रेड इंटू में वन बाई ट्वेल्व। ये ध्यान रखिएगा इस फॉर्मूले में ये फिक्स है वन बाई ट्वेल्व। तो वन बाई ट्वेल्व क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि यहां पर हमने मंथ्स पहले ही कैलकुलेट कर लिए, इसलिए यहां पर जो है आपका टोटल इंटरेस्ट निकालने के लिए इसी फॉर्मूले को फॉलो करना है। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको कोई नहीं बताएगा, देखिए पर एनम वर्ड जो रेट है ना, जो रेट आपको गिवन होगा, अगर रेट पर एनम में गिवन है तब तो आप वन बाई ट्वेल्व लगाएंगे फॉर्मूले के अंदर। अगर आपके रेट में जो रेट गिवन है उस रेट में पर एनम यूज नहीं किया, जैसे लिखा हुआ है दस, दस परसेंट, यहां लिखा हुआ है दस परसेंट पर एनम, तो सर अगर पर एनम है तब तो वन बाई ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना, अगर टेन परसेंट लिखा है खाली तो आप क्या करना, यहां पर जो वन बाई ट्वेल्व है वो नहीं लेंगे आप, ये जो वन बाई ट्वेल्व है ना इसे आप नहीं लेंगे, ये नहीं लेना। फिर आपको फॉर्मूले में केवल और केवल इतना लेना, टोटल प्रोडक्ट इंटू में रेट बाई हंड्रेड। समझ आ गया होगा, अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है तो और आपको क्लियर होगा। ये आपका interest on drawing का पार्ट खत्म हो जाता है। अब मैं आपको लेकर चलता हूं इसके बाद पार्टनर्स commission के ऊपर, और पार्टनर्स commission के बाद आपका जो छोटा सा टॉपिक दो रह जाते हैं वो आपको पूरे चैप्टर के अच्छे न्यूमेरिकल्स आने चाहिए। तो आइए इसके बाद चलते हैं हम कौन से टॉपिक पे सर, वो है पार्टनर्स commission. देखिए अब हम सीख रहे हैं पार्टनर्स commission की कैलकुलेशन। पार्टनर्स commission, सर आपने अगर इलेवेंथ क्लास में मैनेजर commission सीखा हो ना तो सेम वैसा ही टॉपिक है।
जो पार्टनर को commission मिलेगा अलाउड ऑन सेल्स के ऊपर भी मिल सकता है। सेल्स बोले तो टर्नओवर, कई बार वर्ड क्या यूज करते हैं टर्नओवर, कंपनी की सेल्स को क्या कहते हैं सर टर्नओवर। वो तो नॉर्मल है, जितना टर्नओवर दिया हो उसके ऊपर दो परसेंट बोला दो बटा सौ, चार लाख टर्नओवर है, चार लाख का दो बटा सौ, पांच बटा सौ जो भी दे रखा हो। लेकिन अगर अलाउड ऑन नेट प्रॉफिट है, किसके ऊपर commission दिया जा रहा है सर, नेट प्रॉफिट के ऊपर, तो आपको देखिए क्या करना है। दो तरीके की चीजें होती हैं इसमें, होता है एक before charging, before charging commission, बड़ा ही सिंपल केस है बिफोर चार्जिंग commission, और एक है आपका आफ्टर चार्जिंग commission. अब लोगों ने रिसर्च कर करके ना इन सब के शॉर्ट मेथड्स बना दिए, वरना बहुत लॉन्ग हुआ करते। देखिए बिफोर चार्जिंग commission जब भी क्वेश्चन में बोले तो जितना भी नेट प्रॉफिट है उसके जितने परसेंट commission बोला जाए सीधा निकाल दीजिए, कैलकुलेट हो गया आपका। कौन सा partners commission, before charging commission में जितना नेट प्रॉफिट दिया है इनटू में रेट अपॉन में हंड्रेड जितना भी कर दीजिए। लेकिन अगर आफ्टर चार्जिंग commission बोले ना तो आफ्टर चार्जिंग commission में दो केस होते हैं। नेट प्रॉफिट जितना भी आपके पास है उसका रेट अपॉन में hundred plus rate, hundred plus rate बोले तो पांच परसेंट है तो पांच बटा एक सौ पांच, दस परसेंट है दस बटा एक सौ दस, इस तरीके से निकाला जाता है। दूसरा ऐसा होता है net profit adjusted net profit, adjusted net profit ये क्या होता है सर, कई बार आपको बोला जाएगा कि जो commission अलाउड करना है वो नेट प्रॉफिट के ऊपर ही देना है, लेकिन सारे एक्सपेंसेस माइनस करके, कौन से एक्सपेंसेस, जो पार्टनर्स को salary, इंटरेस्ट, commission जो भी मिलना है सब, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एडजस्टेड नेट प्रॉफिट लेकर इनटू में रेट अपॉन में हंड्रेड प्लस रेट करना, यही है हंड्रेड प्लस रेट। ये वाली जो स्कीम मैंने बताई आपको हंड्रेड प्लस रेट, यानी कि आफ्टर चार्जिंग commission में ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होता है, ठीक है। तो पेपर में पूछ सकते हैं, ये भी एक ऑप्शनल क्वेश्चन हो सकता है कि कैलकुलेशन ना भी दें तो आपसे पूछ लेंगे कि which formula is applicable in after charging commission वाला केस, तो कौन सा वाला होगा सर, यही होगा, अपॉन में हंड्रेड प्लस रेट आना जरूरी है। समझ आ गया। तो ये टॉपिक था पार्टनर्स commission का, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता, ये सब नेट प्रॉफिट में से दिया जाता है पार्टनर्स को। और अब हम टॉपिक पे चलते हैं। आपके पेपर में इस चैप्टर में दो चीजें और हैं, एक है past adjustment, एक है गारंटी। छोटे छोटे टॉपिक को भी बता देता हूं मैं आपको। अगर आप इन सारे बेसिक्स को रिवाइज करके आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो भी पेपर में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, और आपने पढ़ा हुआ है तो अच्छे से रिवीजन हो जाएगा और एमसीक्यूज के टाइप्स आपको पता लग रहे होंगे किस टाइप से बनाया जाता है, ठीक है।